हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं उज्जवल और आप सभी का welcome करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Nature lover पर। आज की वीडियो में आपसे बात करूंगा एडेनियम की रेनी सीज़न की केयर के बारे में कि एडेनियम को रेनी सीज़न में कैसे रखें, कैसे उसकी ग्रोथ को अच्छा करें, कैसे हरा भरा बनाएं एडेनियम को। अगर आपके पास बहुत सारे एडेनियम लगे हैं तो उनकी केयर करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। अगर उनकी देखभाल अगर रेनी सीज़न में अच्छे से नहीं हुई तो वो ख़राब हो जाते हैं। तो कुछ सावधानियाँ बरतें और अपने एडेनियम को बहुत ही अच्छे से ग्रो करवा सकते हैं। सबसे पहले तो देखिए, आपने ये देखा है कि मैंने ये सब वीड्स जो खरपतवार इसमें से निकल आई थी ये साफ़ कर रहा हूँ। इसके चारों तरफ जो हो गई थी, ये देखिए कुछ में है, वो पीछे देखिए, ये हटाना है। बारिश सीज़न में ये अगर ये बढ़ जाएगी तो सारा न्यूट्रिशन ये खा खरपतवार लेगी और ये प्लांट आपका स्लो ग्रोथ करेगा। इसलिए इसको हटाएं तो प्लांट अच्छे से ग्रोथ होगी और जो ड्रेनेज है वो भी अच्छा रहेगा, क्योंकि मिट्टी जो है वो भुरभुरी है और जब ये जड़ें हटेंगी इसके पास से तो थोड़ा होल्स हो जाएंगे और इनकी जो जड़ नीचे जा चुकी होंगी वो टूट जाएगा उनका कनेक्शन, तो वो सड़ जाएगी या फिर वो गल जाएगी, तो उस वजह से ही पोर्स बन जाएंगे, मतलब छेद बन जाएंगे कुछ दिन बाद में जब धूप तेज़ होगी। और पानी जब भी डालेंगे तो नीचे सर्कुलेशन बना रहेगा और एयर का भी सर्कुलेशन बना रहता है। ये देखिए इधर मैंने भी रख दिए हैं जो साफ़ कर दिए उनको मैंने किनारे कर दिया। पर ये सफाई करते वक्त एक बात का ध्यान रखना है कि इनमें कोई स्क्रैच नहीं आना चाहिए। कि जैसे कि आप अगर ये सब वीड्स हटाएं, अगर सही से नहीं हट रहे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, दोबारा हटा दीजिएगा, पर ये ना हो कि आपका नेल्स इसमें लग जाएं और ये ख़राब हो जाए। तो इसका आपको सावधानी बरतनी है। और दूसरी बात यह है कि आपकी जो मिट्टी है वो बिल्कुल एकदम सॉफ्ट रहनी चाहिए। जैसे कि ये बालू मिट्टी है, ये देखिए, तो बिल्कुल सॉफ्ट मिट्टी रहनी चाहिए, इसमें ग्रोथ बहुत अच्छी होती है। और नीचे आप देख रहे हैं ज़्यादा बारिश हुई थी अभी कुछ दिन पहले, तो आ, ये ऊपर की लेयर जो है वो निकल गई है नीचे। इसको सब मैं हटा के कंपोस्ट बिन में डाल दूंगा, खाद जो बन रही है उसमें, इसको दोबारा भी इसमें नहीं डालूंगा, जब कंपोस्ट बन जाएगी उसके साथ में डालूंगा। ये वेस्ट मटेरियल जितना भी निकलता है, लीव्स या फिर ये कचरा जो भी मिट्टी इसमें से बहती है, इसको आप फेंका ना करें, इसको आप इकट्ठा करिए और जो भी कंपोस्ट बन रही है उसमें ये बहुत अच्छा प्रोसेस आ, कर देता है बनने का, खाद जो होती है। तो इसको फेंकिए नहीं, इसको भर के रखिए, क्योंकि इसमें बहुत से माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो आपके प्लांट्स में ग्रोथ में बहुत हेल्प करेंगे। और सबसे ज़्यादा ग्रोथ जो होती है बारिश के सीज़न में ही होती है, तो इसका ख़ास ध्यान रखना है आपको कि कितनी ग्रोथ आप बारिश के सीज़न में करवा सकते हैं। और बहुत से लोग कहते हैं कम पानी देना चाहिए बारिश में, खुली बारिश में नहीं रखना है एडेनियम को, तो ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपके पास इतने प्लांट हैं तो आप कहाँ रखेंगे, क्योंकि बहुत से लोग अपने अंदर इंडोर रख लेते हैं प्लांट्स एडेनियम।
जी, आपका ड्रेनेज सिस्टम अच्छा होना चाहिए, मतलब मिट्टी में पानी नहीं रुकना चाहिए। अगर पानी रुक रहा है तो आपका प्लांट ख़राब होगा, नहीं तो आप अपना आराम से रखिए और जितना पानी आपके प्लांट में गिर रहा है सारा निकल जाएगा। नहीं तो आप पॉलीथीन लगा सकते हैं, इसके ऊपर आप यहाँ से पॉलीथीन लगा दीजिए पूरे चारों तरफ की मिट्टी आपकी मिट्टी में ज़्यादा पानी ना जाए। और जैसे किसी के तीन चार दिन लगातार बारिश हो रही तो पॉलीथीन लगा सकता है, ऊपर से पूरा ज़्यादा प्लांट है तो ऊपर से कवर कर सकता है, और नहीं तो कम प्लांट है तो यहाँ पे पॉलीथीन चारों तरफ लगा दी पॉली बैग, और उससे पानी सारा इधर गिरता रहेगा, मिट्टी में नहीं जाएगा आपकी। क्योंकि ज़्यादा पानी जब बहुत ज़्यादा हो जाता है तो एक्स्ट्रा ग्रोथ के कारण क्रैक लग जाते हैं। जैसे ये क्रैक आप देख रहे हैं, यहाँ से स्टार्ट हुआ था तो क्रैक लग जाते हैं। तो जब भी क्रैक अगर हो जाए तो उसमें फंगिसाइड लगा देना है, साफ फंगिसाइड है ट्राइकोडर्मा, तो उससे प्लांट आपका ख़राब नहीं होगा, फंगस आने के चांसेस रहते हैं फिर उसमें। और साथ ही साथ फ्लावरिंग के बारे में अगर बात करूँ तो फ्लावरिंग बहुत कम होती है। ये आप देखिए एक दो फ्लावर्स बचे हैं और बारिश के टाइम पे केवल ग्रोथ होती है। नाइट्रोजन का परसेंटेज ज़्यादा होता है इसलिए ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है, फ्लावरिंग बहुत कम होती है। देखिए कुछ बर्ड्स आ रही हैं, कुछ फ्लावर्स हैं, नहीं तो ग्रोथ ही हो रही है। ग्रीनरी आपको पूरे मिलेगी, हर प्लांट में फ्लावरिंग कम हो जाती है। और कुछ दिन बाद अभी धूप निकलेगी, मौसम सही होगा तो प्लांट अपनी अच्छी ग्रोथ करेगा और फ्लावरिंग भी देगा। तो ये कुछ तीन चार महीने तक प्लांट की ग्रोथ सही चलती रहेगी। और सितंबर के बाद में ये जब सितंबर आ जाएगा तो ग्रोथ स्लो हो जाएगी और उसके बाद नवंबर या दिसंबर में दिसंबर में आपके ये प्लांट की लीफ झड़ने लगेंगी, कम होने लगेंगी। जनवरी में पूरी झड़ सकती हैं और उसके बाद में मार्च में फिर से ग्रोथ रीग्रोथ हो जाती है। पंद्रह मार्च या फिर सेकंड वीक में मार्च के ग्रोथ स्टार्ट होने लगती है। तो ये केयर मैंने आपसे शेयर करनी थी और कुछ एक्स्ट्रा आपको अगर पूछना है एडेनियम के बारे में या किसी भी प्लांट के बारे में तो प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपकी पूरी हेल्प करूँगा। और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पर। Thank you.